IGNOU की तरफ से फोर न्यू अपडेट किए गए हैं, जिसके बारे में इस वीडियो में हम डिटेल में बात करेंगे और ये अपडेट आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को कंप्लीट देखिए। और IGNOU से रिलेटेड ऑथेंटिक और ऑफिशियल अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नए वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले बात करते हैं रिजल्ट के बारे में। तो IGNOU की तरफ से जून 2022 टर्म एंड एग्जामिनेशन के रिजल्ट का चौबीसवां अपडेट तीन नवंबर 2022 के डेट में अपडेट कर दिया गया है। इसके अलावा IGNOU ने जून 2022 एग्जाम के री इवैल्यूएशन का भी तीन अपडेट पब्लिश कर दिया है। इसका तीसरा अपडेट तीन नवंबर को आया है और यह जितने भी अपडेट आए हैं इसके बारे में मैंने आपको टाइम टू टाइम टेलीग्राम पर बता दिया था। अगर अभी तक आपने टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए। इससे ये फायदा होगा कि जो भी अपडेट आते हैं वो आपको तुरंत से पता चल जाएगा, क्योंकि सभी टॉपिक के ऊपर इंस्टेंटली वीडियो बनाना पॉसिबल नहीं होता है, तो उसे मैं यहाँ पर जरूर अपडेट कर देता हूँ। तो लिंक नीचे दिया हुआ है, आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। और अब बात करते हैं रिजल्ट के बारे में। पहले मैं आपको री इवैल्यूएशन का रिजल्ट दिखा देता हूं। जैसे कि आप इनका देख सकते हैं, जून 2022 एग्जाम के री इवैल्यूएशन का रिजल्ट आया है। पहले आप सब्जेक्ट देख लीजिए, बीपीएससी 104, इसमें इनको 12 नंबर दिया गया है री इवैल्यूएशन के बाद। और री इवैल्यूएशन से पहले का आप रिजल्ट देखेंगे तो इसमें आप देख सकते हैं बीपीएससी 104 में पहले तीन नंबर था और री इवैल्यूएशन के बाद इनका बारह नंबर हो गया, यानी कि यहाँ पर पूरा नौ नंबर इंक्रीज हो गया है। तो ऐसे जितने भी स्टूडेंट हैं जिन्होंने जून 2022 एग्जाम री इवैल्यूएशन के लिए अप्लाई किया था तो वो अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपका री इवैल्यूएशन का रिजल्ट नहीं आया है तो आपको वेट करना होगा, क्योंकि एक बार में सभी स्टूडेंट के री इवैल्यूएशन का रिजल्ट नहीं आता है। इसमें भी कई अपडेट आते हैं तो आपको वेट करना होगा। अगली अपडेट के बारे में बात करें तो जोधपुर रीजनल सेंटर की तरफ से एक अपडेट किया गया है, जिसमें आपको ये बताया गया है कि अगर आपने जुलाई 2022 सेशन में एडमिशन लिया है, आप बीएजी प्रोग्राम के स्टूडेंट है, तो आपके लिए एक लिस्ट जारी किया गया है। इस लिस्ट में आप ये चेक कीजिए कि अगर इसमें आपका नाम है तो आपको स्टडी मटेरियल दिया जाएगा। इसके लिए आपको क्या करना होगा, जो जोधपुर रीजनल सेंटर है वहां पर आपको जाना होगा IGNOU का ओरिजिनल आईडी कार्ड लेकर के, और फिर जो स्टडी मटेरियल है वो आपको दे दिया जाएगा। इसके अलावा अगर आप किसी दूसरे रीजनल सेंटर के स्टूडेंट है तो यहाँ से आप अपने बुक्स का स्टेटस चेक कर सकते हैं। यहाँ पर आपको बताया जाता है कि जो स्टडी मटेरियल है वो आपको कब तक मिल जाएगा। और अगली अपडेट के बारे में बात करें तो IGNOU की तरफ से National Feature Writing Competition का आयोजन किया जा रहा है। अगर आप इसमें पार्टिसिपेट करते हैं तो आप दो हज़ार रुपये से लेकर के पाँच हज़ार रुपये तक का Cash Prize प्राप्त कर सकते हैं और साथ ही में सर्टिफिकेट। इसके बारे में मैंने आपको पहले भी बताया था, लेकिन उस समय जो प्राइज है इसके बारे में आपको नहीं बताया गया था, तो अब आपको प्राइज के बारे में भी बताया गया है। देखिए, इसे आप तीन भाषाओं में लिख सकते हैं, किसी एक में, जैसे कि हिंदी में, तमिल में या फिर इंग्लिश में। और जो थीम है यानी कि जो सब्जेक्ट है वो यहाँ पर आपको बताया गया है, अमृत काल में राष्ट्र निर्माण और भारतीय युवा प्रेरणा स्रोत के रूप में स्वामी विवेकानंद। इस टॉपिक के ऊपर आपको लिखना होगा।
और इसमें टोटल नाइन प्राइज रहेंगे। और जो फर्स्ट प्राइज है इसमें आपको पाँच हज़ार रुपये दिया जाएगा प्लस सर्टिफिकेट, और जो सेकंड प्राइज है इसमें आपको तीन हज़ार रुपये दिया जाएगा प्लस सर्टिफिकेट, और जो थर्ड प्राइज है इसमें आपको दो हज़ार रुपये दिया जाएगा प्लस सर्टिफिकेट। और इसके अलावा बीस ऐसे भी स्टूडेंट हैं जिन्हें सिर्फ सर्टिफिकेट दिया जाएगा सभी लैंग्वेज में, जैसा कि यहाँ पर आपको बताया गया है। और यहाँ पर भी आपको बताया गया है ईच लैंग्वेज। और जो वर्ड लिमिट है वो आपको बताया गया है बारह सौ से पंद्रह सौ वर्ड के बीच में होना चाहिए। इसके लिए जो एलिजिबल स्टूडेंट है उनके बारे में यहाँ पर बताया गया है। अगर आप IGNOU के स्टूडेंट हैं तो इसमें आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। इसके अलावा ये भी बताया गया है कि जब जो आपका फीचर है इसको आप लिख लेंगे तो जो IGNOU का आईडी कार्ड है इसे आपको सेल्फ अटेस्टेड करके इस फीचर के साथ सबमिट करना होगा। और जो सबमिशन का लास्ट डेट है वो है सात दिसंबर दो हज़ार बाईस। सात दिसंबर दो हज़ार बाईस तक आप सबमिट कर सकते हैं। इसके अलावा सबमिट आप दो तरीके से कर सकते हैं। अगर आप ऑनलाइन सबमिट करना चाहते हैं तो वर्ड फॉर्मेट में आपको ये लिखना होगा और ये लिंक दिया गया इस पर आप क्लिक करेंगे तो ये ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको अपना सभी डिटेल्स डालने के बाद और IGNOU का आईडी कार्ड आपको यहाँ पर अपलोड करना होगा, जो फीचर है वो आपको यहाँ पर अपलोड करना होगा और सबमिट पर क्लिक करते ही आपका जो ये है सबमिट हो जाएगा। इसके अलावा अगर आप हार्ड फॉर्मेट में सबमिट करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको बताया गया है ये आपका टाइप हो सकता है या फिर हैंड रिटन हो सकता है, इसे आप इस एड्रेस पर सबमिट कर सकते हैं स्पीड पोस्ट के माध्यम से। और इसका जो रिजल्ट है वो कब डिक्लेयर किया जाएगा यहाँ पर आपको बताया गया बारह जनवरी दो हज़ार तेईस को जो रिजल्ट है वो डिक्लेयर कर दिया जाएगा। जब रिजल्ट आ जाएगा तो मैं आपको इसके बारे में भी बता दूंगा। इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कोई क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं।